दोस्तों आज इंटरनेट हर कोई यूज करता है इस बीच अगर मैं ये कहूँ कि वर्ल्ड में कई ऐसे देश भी है जहां इंटरनेट कनेक्शन ही नहीं है इस सुनकर आपको हैरानी होगी इन रीजिन्स में इंटरनेट ना होने के कई रीजन है जैसे कई जगा गवर्मेंट ने इंटरनेट बयान कर रखा है तो कई जगा इंटरनेट कनेक्टिविटी ही नहीं है हमारे देश भारत में भी कई ISP हैं यानि इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स जैसे Airtel, Geo and many more बट फिर भी आज के टाइम में इंटरनेट यूज करते वक्त हमें काफी बफरिंग प्रोब्लम फेस करनी पड़ती है और तो और आज हमारा देश भारत 5G टेक्नोलोजी की और बढ़ रहा है वहीं भारत में कई ऐसी जगा भी है जहां 3G कनेक्शन भी ढंग से नहीं पकड़ता इन सब प्रोब्लम के कई रीजन है जिन पर हमारे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स काम कर रहे हैं बट फिर भी ये प्रोब्लम ठीक होने में काफी समय लगा सकती है और अभी कुछी दिरों पहले ये खबर आती है कि इन प्रोब्लम को सॉल्व करने के लिए जानिमानी कंपनी स्टार लिंक ने स्पेस एक्स के साथ कॉलाबरेशन करके एक सल्यूशन निकाला है स्टार लिंक और स्पेस एक्स के फाउंडर यानि इलॉन मस्क का कहना है और रिधा होगा कि इंटर्नेट बंता कैसे है और कैसे इंटर्नेट हर मुबाइल यूजर तक पहुंचता है आप में से कई लोग सोचते होंगे कि हमें इंटर्नेट सैटलाईट की हेल्प से प्रोवाइड किया जाता है जो कि गलत भी नहीं है बट पूरी तरह सही भी नहीं है हाँ ये कोई मजाख नहीं है असल में Internet हमें satellites और connecting wires के थुरू मिलता है अब आप कहेंगे कि ये connecting wires क्या है क्या ये वही wires हैं जो हमारे घर के बाहर pole में electricity प्रोवाइट करने के लिए लगी है जी नहीं यह वो वायर्स नहीं है और अगर ऐसा होता भी तो आपको ज्यादा से ज्यादा लोग पोल्स पर ही लटके मिलते सो यह Connecting वायर्स ऑशन की बैड में होती हैं और 円irecal種 से connection करके internet को अधर ISP को provide करती है बट वेट मिन्ट जब एक अंड़िट वायर्स इंटरनेट को जनरेट करके ISP को दे रहे हैं तो यह इंटरनेट ke द्वारा si company करती है एक्च्छल में इंटरनेट हिंडिया में TCS Private Limited के द्वारा जनरेट किया जाता है जिससे आप TATA के नाम से जानते हैं तो आप चाहे किसी भी प्रोवाइडर से नेट लेते हो मगर आप Internet TATA Industries के द्वारा जनरेट किया हुआ ही यूज करते हैं TATA कंपनी से ISP Internet Purchase करती है और आप तक पहुंच आती है और यहीं पर Star Link की एंटरी होती है वाइल जहां हमें Internet Users यानि आप तक पहुंचने के लिए Connecting Wire तो सैटलाइट की ज़रुवत पढ़ती है वहीं Star Link की सैटलाइट ऐसी डिजाइन की गई हैं कि वो डारेक्ट सैटलाइट से Internet ISP को भेज सकती हैं वो भी बिना किसी Connecting Wire के अब आप कहेंगे कि ये तो बहुत अच्छी चीज है हाँ ये अच्छा तो है बट एक सैटलाइट से हम हर जगा पर Internet तो नहीं पहुंचा सकते हैं तो इसका solution निकालते हुए Elon Musk ने कहा है कि हम Earth में कई सारी सैटलाइट भेजेंगे और यहाँ पर कई सारे का मतलब 42,000 सैटलाइट से था जिनमें से हाल ही में उन्होंने 1,000 सैटलाइट लॉंच भी कर दिये हैं इस भी Sustainable Development Department ने इस प्रोजेक्ट को काफी डेंजरस प्रोजेक्ट बताया है Sustainable Development Department के हिसाब से अगर हम इतने सारे सैटलाइट स्पेस में भेजेंगे तो इससे Orbital Debris काफी इंक्रीज हो जाएगा Orbital Debris का मतलब होता है स्पेस में पड़े हुए Unwanted Particles यानि वो सैटलाइट जो की काम नहीं करती हैं और इस प्रोजेक्ट से एक तरह से हम स्पेस को भी पल्यूट कर ही देंगे और इस प्रोजेक्ट को साइंटिस ने भी हामफुल बताया है साइंटिस का कहना है कि ये सारे सैटलाइट पूरे अर्थ को कवर कर लेंगे जैसे Marvel मूवीज में आइरन मैन करना जाता था जादा सैटलाइट होने की वज़े से हमें स्टार्स और सैटलाइट में फरक ही नहीं पता चलेगा क्योंकि Elon Musk ने जो सैटलाइट डिजाइन की हैं वो शाम के समय स्टार की तरह शाइन करती है जिसकी वज़ा से एस्टर लॉजर को रियल स्टार्स और सैटलाइट में डिस्टिंग्विश करने में मुश्किला सकती है इलॉन मस्की सैटलाइट स्पेस में कुछ इस तरह दिखेंगी और यहां तक की मेटेरोट और सैटलाइट में भी कोई डिफरेंस नहीं पता चल पाएगा जिसकी वज़ा से डिजास्टर का खत्रा भी बढ़ सकता है और हम ऐसे किसी डिजास्टर का पहले से पता भी नहीं लगा पाएंगे इस पर Elon Musk में reply देते हुए कहा है कि वो अपने सैटलाइट को ऐसा डिजाइन करेंगे कि वो स्काय में बिलकुल भी ना दिखें बट according to NASA ये चीज possible ही नहीं है बट जैसा कि हम जानते हैं कि Elon Musk को impossible word से नफरत है तो वो कुछ भी कर सकते हैं और तो और Starlink ही एक ऐसी company नहीं है जो ये काम करने वाली है कई और company जैसे Amazon की OneWeb और Chinese Space Agency ये सब plans कर रही है same Elon Musk की तरह इसको scientist ने अर्थ के लिए खत्रा बताया है अगर इतने सारे सैटलाइट्स हम और्विट में launch करते हैं तो मनजर कुछ भयानक होगा तो क्या लगता है दोस्तों क्या Starlink सक्सेस हासिल कर पाएगा या ये projects बंद करने पड़ेंगे comment section में जरूर बताईएगा और अगर आपको Elon Musk के उपर एक separate video चाहिए तो comment section में लिखकर जरूर बताएगा तो आज के रिए बस इतना ही मिलते हैं next video के साथ जर झालने जएएगा